Hello Friends, Welcome to my channel Baby Mommy Help बारिश का मौसम शुरू हो चुका है और बारिश का मौसम शुरू होते ही माता पिता को बच्चे की हेल्थ की चिंता होने रगती है जिनके बच्चे 2-3 साल के हैं, बाहर खेलते हैं और बारिश में गीले हो जाते हैं बच्चों को बारिश में गीला होना बहुत ही पसंद होता है लेकिन माता पिता को चिंता होती है तो बारिश के बार बच्चों के बिमार होने की जी हां दोस्तों, बारिश में बच्चे अगर खेलेंगे तो बच्चे बहुत बार बिमार भी हो जाते हैं बच्चों को सर्दी, खासी, बुखान निमोनिया और स्किन एलर्जी जैसे प्रॉब्लम हो जाती हैं क्योंकि बारिश के कारण बहुत जगा गंदिगी भी फैल जाती है तो आज का वीडियो में इसी टॉपिक पर लेकर आई हूँ कि माता पिता क्या क्या सावधानी रख सकते हैं जिससे कि बारिश के मौसम में उनके बच्चे को कोई भी बिमारी ना हो केवल थोड़ी देर अगर आप बच्चे का धंसे ध्यान लख लेंगे तो आपका बच्चा बारिश के बार भी बिमार नहीं होगा तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे बस एक छोटी सी गुजारिश है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें जिससे के आपको मेरे आने वाले वीडियो का अपडेट भी मिलता रहें चलिए वीडियो शुरू करते हैं जब आपका बच्चा बारिश में गीला हो जाता है और जब आप उसको घर पड़ लाते हैं तो सबसे पहले बच्चे को गुनगुने पानी में नहलाना चाहिए गुनगुने पानी में आपको एक ढखकन डिटॉल की डाल देनी चाहिए उसके बाद आप बच्चे को नहिलाएं इससे क्या होगा कि बच्चे को बारिश के कान अगर कोई भी गंदिगी की टानू लगे हैं तो डिटॉल से वो अच्छे से साफ हो जाते हैं और गरम पानी में नहाने की वज़े से बच्चे के शरीर में जो तापमान है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है तो हलके गुनगुने पानी में एक ढखकन डिटॉल के डाल कर आपको बच्चे को नहिला देना है उसके बाद आप बच्चे को अच्छे से पोचने के बाद बच्चे के सर को भी आपको बहुत ही अच्छे से पोचना है हलके गुनगुने सरसों के तेल से आप बच्चे की मालिश कर दे इससे क्या होगा कि बच्चे के शरीर में गर्माहट बनी रहेगी बच्चे बहुत ही नाजुक होते हैं और वारिश में भीग जाने के करण उनको सर्थी खांसी की समस्या बहुत ही जल्दी हो जाती है तो आप बच्चे की हलके गुन-गुने तेल से मालिश कर दें इससे आपका बच्चा बिल्कुल ठीक रहेगा अब आपको क्या खरना है बच्चे को आपने पोच दिया जैसे आप बच्चे को कपड़े पहनाते हैं तो उसके बाद आप बच्चे को कोई भी ठंडी चीज खाने के लिए ना दें दैही, छार, मठा, आइस्क्रीम, कच्चा अंडा ऐसी कोई भी जीर बच्चे को कम से कम एक से दो घंटे आप ना दें जिससे की बच्चे को कोई भी इंफेक्शन होने का खत्रा ना हो तो बच्चे को आपको इस सब चीजे नहीं देनी है बारिश में भीगने के बाद आप बच्चे को डायरेक्ट AC कूलर में ना रखे बच्चे को सीधी हवा में ना रखे थोड़ी देर इससे क्या होगा कि बच्चे के जो शरीर का तापमान है वो थोड़ा नॉर्मल है ठंडा है और जैसी वो AC कूलर के संपर्क में आते हैं तो हो सके तो आप एक या दो लोंग या फिर तुलसी को पानी में पका लीजिए और वो पानी बच्चे को पीने को दीजिए इससे क्या होगा कि अगर आपके बच्चे को कोई भी infection हुआ है तो वो भी नहीं होगा बच्चे को सरदी खासे जुखाम की समस्या नहीं होगी बच् बच्चे के सौक्स, कपड़े, सब चीजों को अच्छे से डाल करते होई ये बाहर आप सभी लोग जानते हैं कि अगर बारिश पड़ती है तो बाहर क्या घर में भी बहुती गंदिगी फैल जाती है मच्छर, मख्य ये सब होना बहुती खतरनाक होता है तो बच्चों को ब बहुती नुकसान दायक होते हैं तो दोस्तों अगर बच्चा आपका बारिश में भीग गया है तो अगर आप ये थोड़ी से तीन-चारी स्टेप कर लेंगे तो आपका बच्चे को कभी भी सर्दी खासी और बुखार जैसी समस्या नहीं होगी अगर आप बच्चे को नहीं काटने होंगे घर की साफ सफाई की बहुत यदिक ध्यान रखे घर को साफ रखे कपड़ों को साफ रखे कभी भी बच्चे के कपड़ों को गंदा ना पहनाए हमेशा बच्चे को दिन में दो से दीन बर साफ कफड़े ही पहनाए हाथ बच्चे के समय समय पर धुलव पर था जिससे कि आपको आने वाले बरसात के मोसम की जानकरी अच्छे से मिल पाए कि बच्चे का ख्याल आपको कैसे रखना है अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल और बेल आइकन का बटन दबाना भी ना भूलें जिससे कि आपको मेरे आने वारे वीडियो का अपडेट दिन मिलता रहे थेंक यू फर वाचिंग बेबी मॉमी हैल थेंक यू नमस्कार